आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल महाध्यन में वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें आज हम करने जा रहे हैं हमारी आठवी कक्षा की हिंदी की वरक्षीट जिसमें आज हम पढ़ेंगे कबीर की साखिया और हमारे कारेपत्रक का नंबर है 14 और आज की तिती है 12 नवंबर आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हम यहां पर दो चीज़े दिहान से देखना चाहेंगे या फिर यह दो चीज़े हमारे लिए बहुत जरूरी है पहला जब हमने यहां पर कहा कि यहां लिखा हुआ है कबीर की साखिया तो अब बात आती है कि यह साखिया क्या है तो अग कबीर की साखियां इसलिए कहा जाता है कि जब भी हम कबीर के दोहों को पढ़ते हैं तो उन दोहों में एक सीख होती है वो दो लाइन का दो पंक्ती का दोहा और वो दो पंक्ती का दोहा हमें सीख देता है इसलिए कबीर के दोहों को साखियों के नाम से जाना जाता है तो चलो शुरू करते हैं देखिए यहाँ पर लिखा है बच्चो आज हम कबीर दास की साखियों को पढ़ेंगे कबीर दास ने के जीवन से जुड़े आचरन व्यवहार आदर्शों की चर्चा अपने दोहों में की है आपकी पाठे पुस्तक के पाठ कबीर की साखियां से हम आज दो साखियों, दोहों को समझने का प्रयास करेंगे तो कितने दो, आज हम दो साखियां या दोहे पढ़ेंगे मैंने आपको शुरू में ही बता दिया कि कबीर की जो साखियां है ये हैं दोहे तो चलो शुरू करते हैं आगे की और कबीर दास दोरा जो साखियां दोहे कहे गए हैं उनमें से जिन दो दोहों को पढ़ने वाले हैं उन्हें पढ़ने से पहले हम पहले कभी दास के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं इस पिच्चर को देखिए जब हम इस चित्र को देखते हैं तो यहां पे कभी दास का एक कालपनिक चित्र बनाया गया है और साथ में हमें उनके अबारे में कुछ जानकारी दी गई है कि कभी दास का जनम समवत 1445 में हुआ था तो समवत 1445, 1445 का मतलब है 1398 ईश्वी ईश्वी में और समवत में जो भारती है कलेंडर का अगर कहें कि समवत होता है भारते कलेंडर में हम समवत का प्रयोग करते हैं तो भारते कलेंडर का जो समवत है वो ईश्वी से 57 साल का फर्क रखता है तो 57 अब बढ़ते हैं आगे जन्शूरूती, जन्शूरूती मतलब लोगों के द्वारा जो बाते कही जाती है उनके अनुसार ये माना जाता है कि कबीर जी का जन्म एक विद्वा ब्रह्मनी के घर्ब से हुआ था और लोक लाज के डर के कारण उन्होंने कबीर जी को त्याग दिया था मतलब जब ये बिल्कुल छोटे से थे, यानि कि जब इनका जन्म हुआ तो जन्म होने के बाद ही इन्हें उन्होंने त्याग दिया और त्याग कर कहाँ छोड़ा, लहरतारा नदी के किनारे पर या लहरतारा नामक यहां पर तलाब लिखा हुआ है वैसे लहरतारा नामकी नदी भी है दोनों ही बाते पढ़ने को मिलती हैं कहीं पर नदी लिखा हुआ मिलता है कहीं पर यहां पर तलाब भी लिखा हुआ मिला है तो वहां पर उन्हें छोड़ दिया था और एक जुलाहा द पत्ति थे यानि कि पत्ति पत्नी थे उनका नाम था नीमा और नीरू और उन्होंने ही कबीर जी को पाला पोसा कबीर जी की मृत्तियू 120 वर्ष की आयू में हुई 1518 इच्वी में और कहां पर हुई मगहर में मैं आपको कबीर के बारे में एक इंटरस्टिंग बात बता देती और उन्हें लगा कि मेरा अंत समय निकट आने वाला है तो वह स्वेम काशी में रहते थे काशी से मगहर चले गए क्योंकि लोगों का मानना ये था कि जो मगहर में मृत्यू जिसकी होगी वह नरक जाएगा और इसलिए वह काशी को छोड़कर मगहर में जाकर बस गए और जिनकी वात हम कर रहे हैं कि आज हम कभी दाज के दोहे पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहला दोहा दिया गया है जाती न पूछो सादू की पूछ लीजिये ज्यान मोल करो तरवार का पड़ा रेंदो म्यान इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि हमें सादू का ज्यान क्या है इस पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हमारे ग्यान काम आता है, सादू की जाती, धरम, कुछ भी हो, उससे हमें फर्क नहीं पढ़ना चाहिए, क्योंकि मुल्यवान व्यक्ति नहीं होता, मुल्यवान होता है व्यक्ति का ग्यान, बिलकुल ठीक उसी तरह, जैसे कि मयान के अं नहीं आएगी, आपके लिए काम आएगी तलवार, यह तरवार लिखा यहां पे इसका मतलब है तलवार, तो बिल्कुल इसी तरीके से मैयान का जैसे कोई मुल्य नहीं है, उसके अंदर वाली तलवार का मुल्य है, वह हमारे लिए उपयोगी है, बिल्कुल उसी तरह से व्यक कि उपयोगी नहीं है उसके अंदर जो ग्यान है वह उपयोगी है तो ग्यान पर ध्यान देना की सादू की जाती पर भावार पढ़ लेते हैं हमें किसी सादू की जाती या धर्म से कोई मतलब नहीं होना चाहिए बलकि उसके ज्यान से मतलब होना चाहिए जैसे मोलभाव दिवार की उप्योगिता है, मैयान की उप्योगिता, नहीं है, अब बढ़ते हैं दूसरे दोहे की ओर, आवतगारी एक है, उलटत होई अनेक, आवतगारी, यानि कि गाली, आती है एक, और बदले में हम 4 देदेते हैं, या फिर हमने किसी को एक दी तो सामने वाला हमें चार गाली पलट कर देगा क्या है कबीर नहीं उलट ये कबीर दास कहते हैं कि उलट कर बोलो ही मत किसी ने एक गाली दी तो तुम पलट कर एक भी मत दो अनसुना कर दो वही एक की एक अगर तुम ऐसा करोगे तो उसकी गाली उसी के पास रह जाएगी अगर हमने किसी की बात को अंसुना कर दिया तो सामने वाले को यही लगेगा कि हम तक वो गाली नहीं पहुँची तो अगर हम तक नहीं पहुँची तो मतलब उसकी उसी के पास रह गई तो भावार्थ पढ़ लेते हैं एक बार की क्या भावार्थ है इसका भावार्थ है यदि आपको कोई गाली दे तो उसे उलटना नहीं चाहिए मतलब पलटकर उसे वापिस गाली नहीं देनी चाहिए उलटने से क्या होता है उलटने से बहस शुरू हो जाती है और इस तरीके से बहस बढ़ती चली जाती है क्योंकि ना तो गाली आप सुविकार करेंगे ना ही सामने वाला गाली को सुविकार करेगा और इस तरीके से बात बढ़ती चली जाएगी इसलिए अच्छा है कि किसी ने एक बात कहे दी तो आप उसे चुपचाप सुन लें और इस तरीके से बहस को बढ़ाने से रोक दें क्योंकि बहस होती है तो मन में कलेश बढ़ता है यानि कि एक दूसरे के प्रती मन में खराब भावनाएं आ जाती है तो अब बढ़ते हैं आगे की तरफ देखते हैं और क्या खास बाते आज हमारी वर्कशीट में जो हमें सिखाई उसमें से हमने क्या सीखा तो चलो अब हम क्या करते हैं प्रश्ण को करते हैं तो पहला प्रश्ण था तलवार का महत्व होता है मयान का नहीं उक्तो उधारन से कबीर क्या कहना चाहते हैं तो हम ये पढ़ ही चुके हैं इस उधारन के माध्यम से कबीर हमें ये समझाना चाहते हैं कि मुल्यवान तो हमें पलटकर गाली इसलिए नहीं देनी चाहिए क्योंकि ऐसे करने से बहस शुरू हो जाती है और बहस को खतम करने का सबसे आसान तरीका है कि हम समने वले की बात का जवाब ही ना दें उसे सुनकर भी अनसुना कर दें तो चलो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्नी की और कबीर के दोहों को साखी क्यों कहा जाता है पता कीजिए और लिखिए वैसे तो मैंने आपको ये बात एकदम शुरू में ही बता दीती कि कबीर के दोहों को साखी क्यों कहा जाता है तो कबीर के दोहों को साखी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनमें सीख है सीख यानि की सिक्षा है और उसी सीख या सिक्षा शब्द से बना है साखी तो चलो अब अगला प्रेश में देखते हैं हमें एक गतिविदी दी गई है जिसमें करना ये है कि कबीर के कोई पांच दोहे हमें डूढ कर लिखने है जो आपकी किताब में नहीं दिये गए हैं तो फटाफट से इन्हें देख लेते हैं पहला दोहा आपने सुना होगा बड पोथी को चाया नहीं फल लागे यति दूर दूसरा पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भयान कोई धाय अक्षर प्रेम के पढ़े सो पंडित होई मतलब कितनी भी पोथी पढ़ लीजिए उन पोथियों को पढ़ने से कोई पंडित नहीं होता अगर हमने पूरे जग प्रेम करना सीख लिया तो हम ही सबसे बड़े ग्यानी हैं और पहले वाले का अर्थ भी मैं आपको बता देती हूं बड़ा हुआ तो क्या हुआ मतलब यहां पर इस दोहे का मतलब था कि जैसे पेड़ खजूर का पेड़ होता है वो सीधा सीधा लंबा लंबा होता है और ब लोगों के लिना हो तो उसके बड़े होने का कोई लाब नहीं तीसरा गुरु गोविन दो खड़े काके लागू पां बलिहारी गुरु आपने गोविन दियो बताए तो यहां पर यह बताया गया है कि गुरु जो हमें सिक्षा देते हैं और इश्वर दोनों सामने हैं ऐसी इस्तिती में गुरु ने कहा कि तुम सबसे पहले इश्वर के चरण छूओ तो इस पर यह कहा गया है कि मैं अपने गुरु पर बलिहारी जाता हूं जिसने मुझे यह सीख दी अपने चरण छूने की जगह पर इश्वर के चरण छूने के दिए कहा कि उनके अंदर पत्थरों की मूर्थियां बनाकर उन्हें पूजा जाता है इस पर कभीरदास कहते हैं कि अगर पत्थर को पूजने से भगवान मिलते तो मैं सीधा पहार जाके पूज लेता इससे तो चक्की अच्छी है कम से कम लोगों को अनाज पीसने के काम आती है उसके बाद पांचवा काकर पत्थर जोड के मजजित लई बनाएं तापर चड़कर बांग देत का बहरा हुआ खुदाएं यहां पर एक शब्द रहे गया है तापर चड़कर मुला बांग देत का बहरा हुआ खुदाएं तो यहां पर वताया गया है कि कंकर पत्थरों को जोड कर मजजित को बना जो तुम उसके ऊपर चड़कर इतना शोर मचाते हो उसे बुलाते हो मतलब ये कि अगर आप इश्वर को पाना चाहते हैं तो अपनी आत्मा के अंदर जहांके अपनी आत्मा के अंदर से इश्वर को प्रेम करें तो अब आपने देखा कि उन्होंने हिंदू थे या मुश्लि आप यह बढ़ना किया हो तो छलो यह थी आज की थी चोटी सी च्छोटी सी वरक्षीट मांभी करती हूं आपको एससे प्रशन उतर करने में बहुत मदद मिलेगी मार डियर स्चुडिन मेरे प्रिये विध्यार्थियों अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किय और अगर आप में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपकी वीडियो के निचार है रड कलर का निशान उसको क्लिक करते ही चैनल हो जाएगा सब्सक्राइब इसको एक ही बार सब्सक्राइब होना करना होता है उसके बाद आप अगर बेल को दबा देंगे तो आपको स्वस्त रहें, खुच रहें और धन्यवाद